फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तानी फेमिनिस्ट पोइट Kishwar Naheed की एक पोएम के बारे में, जिसका नाम है I am not that woman, यानी मैं वो औरत नहीं हूँ। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये एक फेमिनिस्ट पोएम है और पूरी पोएम में पोएट ने यही बताया है कि किस तरह जो विमेन हैं, जो फीमेल पॉपुलेशन है, किस तरह से उनकी जो स्थिति है सोसाइटी में वो बहुत ही ज़्यादा डिग्रेडेड है। उन्हें बहुत ही बुरी तरीके से ट्रीट किया है मेंस ने, लेकिन साथ ही वो कहती हैं कि अब बहुत हो चुका है, अब ये जो औरतें हैं, मैं जो हूँ, हम ये सब चीज़ें नहीं सहेंगी, हम ये बुराइयाँ अब नहीं सहेंगी और अब हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं और कोई हमें रोक नहीं सकता है। पोइट यहाँ पर कहती हैं कि जो मेन हैं उन्होंने विमेन को oppressed किया है और जो रिस्पेक्ट उन्हें मिलनी चाहिए वो उन्हें कभी नहीं दी गई है। साथ ही वो यहाँ पर कहती हैं कि that women, ये जो that women है ये एक तरह का फ्रेज, एक तरह का स्लैंग इसे आप समझ सकते हैं जो मेन यूज़ करते हैं कि वो औरत इस तरह से जो कहते हैं उसे ही यहाँ पर यूज़ किया गया है, ये दिखाने के लिए कि जो विमेन है सोसाइटी में उन्हें किस तरह से ट्रीट किया जाता है, उनके बारे में किस तरह की सोच होती है। फ्रेंड्स, Kishwar Naheed का जन्म 1940 में हुआ था। वो एक पाकिस्तानी फेमिनिस्ट, उर्दू पोएट और राइटर हैं और उन्हें कई सारे अवार्ड्स दिए गए हैं जिनमें UNESCO prize for children's literature भी शामिल है। साथ ही उनकी फेमस वर्क्स में देश देश की कहानियाँ, हम गुनहगार औरतें, लिप्स दैट स्पीक, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। I am not that woman, यानी मैं वो औरत नहीं हूँ जिसके बारे में तुम बात किया करते हो, मैं वो औरत नहीं हूँ। Selling you socks and shoes, जो क्या करती है, तुम्हें मोज़े, सॉक्स यानी मोज़े या शूज़, जूते बेचती है। यानी जो एड कमर्शियल्स में तुम्हें जो औरतें दिखाई देती हैं, जो कई तरह की चीज़ें बेचती हैं, मैं वो नहीं हूँ। रिमेंबर मी, मुझे याद करो। I am the one you hid in your walls of stone, मैं वो हूँ जिसे तुमने अपने घर की दीवारों के पीछे, जो पत्थर की दीवारें थीं, उसके पीछे छिपा कर रखा था। यानी किस तरह से अपनी ही फैमिली में जो औरतें हैं उन्हें लोग घर के अंदर रखते हैं, ज़्यादा बाहर नहीं निकलने देते। मैं भी उन्हीं औरतों में से एक हूँ। While you roamed free as the breeze, जबकि तुम क्या करते थे, एक बहती हवा की तरह आज़ाद घूमा करते थे। तुमने मुझे तो बंद करके रखा था, लेकिन तुम क्या करते थे, तुम आज़ाद होकर घूमते थे और इसमें मेरी कोई गलती नहीं।
Not knowing that my voice cannot be smothered by stones और ये बात तुम नहीं जानते थे, तुम्हें पता नहीं थी कि मेरी जो वॉइस है, मेरी जो आवाज़ है, वो इन पत्थरों के पीछे दब कर नहीं रहने वाली है। तुमने मुझे तो इस पत्थर की दीवारों के पीछे बंद कर दिया, लेकिन क्या ये पत्थर की दीवारें मेरी आवाज़ों को रोक पाएंगी? तो नहीं। और ये बात तुम्हें पता नहीं थी, क्योंकि अब मैं बहुत बंद रह चुकी हूँ, अब मैं बाहर निकलूँगी और साथ ही मेरी ये जो आवाज़ है वो भी इन सभी सीमाओं को तोड़कर बाहर आएगी। I am the one you crushed, मैं वो हूँ जिसे तुमने दबा कर रखा। कैसे? With the weight of custom and tradition. तो किन चीज़ों की तरह दबा कर रखा? तो जो ट्रेडिशन है, जो हमारा रिवाज है, जो हमारे कस्टम्स हैं, उनमें दबा कर रखा कि औरतों के बारे में ये डिसाइड किया गया कि उन्हें घर में रहना चाहिए, घर के काम करने चाहिए, बाहर नहीं जाना चाहिए। तो इस तरह के रिवाज़ों में तुमने मुझे दबा कर रखा है, मुझे अपने पंख फैलाने नहीं दिए, आगे नहीं बढ़ने दिया। Not knowing that light can not be hidden in darkness. और ये बात तो तुम्हें पता ही नहीं थी कि जो रोशनी है वो अंधेरे में कभी भी छुपी रह ही नहीं सकती है। यहाँ पर ये जो ट्रेडिशंस हैं, जो रिवाज़ें हैं, इन्हें अंधेरे की तरह ट्रीट किया गया है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पुराने सोच वाली हैं। आज के समाज में, आज की सोसाइटी में ये बिल्कुल गलत हैं और औरतें जो हैं वो रोशनी की तरह हैं, वो धीरे धीरे फैलती जाएंगी, धीरे धीरे सभी को रोशन करती जाएंगी। इसलिए इस तरह की जो ट्रेडिशंस हैं, जो रिवाज हैं, वो हमें कैद कर नहीं रख सकती हैं। Remember me, I am the one in whose lap you picked flowers. यानी मुझे याद करो, मैं वो हूँ जिसकी गोद में बैठकर तुमने फूल चुने थे। अब यहाँ पर ये जो डिस्क्रिप्शन है वो किसी की प्रेमिका का भी हो सकता है या किसी की माँ का भी हो सकता है। एक औरत की गोद में एक बच्चा भी बैठकर यूं ही फूलों को चुना करता है। और यहाँ पर ये जो राइटर हैं वो याद दिला रही हैं कि याद करो, वो जो औरत थी वो मैं ही हूँ, वो कोई और नहीं है। And planted thorns and embers. और इन फूलों को चुनने के बाद क्या किया तुमने? तुमने मेरी गोद में थॉर्न्स लगा दिए, कांटे लगा दिए, एम्बर्स लगा दिए। यानी मेरी गोद में बैठकर तुमने तो फूल चुन लिए, लेकिन मुझे थॉर्न्स दिए, परेशानियां दी। मेरे लिए तुमने लाइफ को आसान नहीं किया। Not knowing that chains cannot smother my fragrance. और तुम्हें ये बात पता नहीं थी कि ये जो चेन्स हैं, ये जो बेड़ियाँ तुमने मुझ पर लगाई हैं, ये मेरी खुशबू को फैलने से नहीं रोक सकती हैं। ये मुझे रोक सकती हैं, लेकिन मेरी जो खुशबू है, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, इंटेलिजेंस है, उसे नहीं रोक सकती है। तो अगर तुम्हें ये बात पता होती तो तुम मुझे इन चेन्स में नहीं बांधते।
I am the woman whom you bought and sold. मैं वो औरत हूँ जिसे तुमने खरीदा और जिसे तुमने बेच दिया। औरत एक ह्यूमन बीइंग होती है, आप उसे खरीद और बेच कैसे सकते हैं? लेकिन तुमने एक औरत को खरीदा और उसे बेच दिया। In the name of my own chastity. और ये सब किसके अंदर किया? तो ये कहकर कि ये मेरी खुद के, खुद की जो शुद्धता है, जो मेरी खुद की कुंवारापन है, उसके आधार पर तुमने मेरा सौदा कर दिया। लेकिन तुम मुझे खरीदने और बेचने वाले होते कौन हो? Not knowing that I can walk on water when I am drowning. ये बात जाने बिना कि मैं पानी पर चल सकती हूँ उस समय जब तुम्हें लगा होगा कि मैं डूब रही हूँ। यानी तुमने मेरा सौदा कर दिया, मुझे परेशानियों की ओर धकेल दिया, लेकिन शायद तुम ये बात नहीं जानते थे कि मैं उन परेशानियों से लड़कर आगे बढ़ सकती हूँ, उन परेशानियों से जीत सकती हूँ। I am the one you married off to get rid of a burden. मैं वो औरत हूँ जिसकी शादी तुमने करवा दी, सीधे शादी करवा दी ये सोचकर कि तुम्हारा बोझ कम हो जाएगा, ये सोचकर तुमने मेरी शादी करवा दी। Not knowing that a nation of captive minds can not be free. ये बात सोचे बिना कि एक ऐसा देश जिसकी जो सोच है, जिसका जो दिमाग है, अगर वो कैप्टिव है, अगर वो खुली सोच का नहीं है, तो वो देश आज़ाद आखिर कैसे हो सकता है? जब तुम्हारी सोच ही इतनी पिछड़ी हुई, इतनी दकियानूसी है कि औरत एक बोझ है, उसकी शादी करवा दो, तो हमारा देश भला आज़ाद कैसे होगा जब तुम्हारा खुद का दिमाग इस तरह की सोच से आज़ाद नहीं है। I am the commodity you traded in. मैं वो सामान हूँ जिसका तुमने सौदा किया, यानी तुमने मुझे एक सामान की ट्रीट की तरह ट्रीट किया, मेरा सौदा किया। My chastity, my motherhood, my loyalty. और क्या किया? मेरी शुद्धता का, मेरी जो कुंवारापन है उसका सौदा, सौदा किया, मेरा जो मातृत्व था उसका सौदा किया, और साथ ही मेरी जो वफादारी थी अपनी फैमिली के प्रति उसका भी तुमने सौदा किया। कई तरीक़ों से, चाहे तुमने मुझे डायरेक्टली बेचा हो या तुमने मेरी शादी करवाई हो, लेकिन एक सामान की तरह तुमने मेरा सौदा किया है। Now it is time for me to flower free. और अब बहुत हो चुका है, अब समय आ चुका है कि मैं एक फूल की तरह आज़ाद हो जाऊं। अब मेरे मन में जो आए मैं वो करूं। तुमने बहुत मुझे बंदिशों में बांधा, लेकिन अब मैं आज़ाद होना चाहती हूँ। The woman on that poster half naked selling socks and shoes. वो जो औरत है वहाँ उस पोस्टर पर जो बहुत ही छोटे कपड़े पहने हुए है और शूज़ और सॉक्स बेच रही है, वो जो औरत जिससे तुम मुझे कंपेयर कर रहे हो, No no I am not that woman. तो नहीं नहीं, मैं वो औरत नहीं हूँ। जो तुमने एक औरत को देख लिया और उसी के आधार पर तुम सभी को जज कर रहे हो, ये गलत है। मैं वो औरत नहीं हूँ, मैं तो आज़ाद होना चाहती हूँ और अपनी आवाज़ को, अपनी खुशबू को दूसरों तक पहुँचाना चाहती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। बहुत ही सिंपल सी पोएम है, इजी वर्ड्स में लिखी गई है, लेकिन बहुत ही स्ट्रॉन्ग और डीप मीनिंग को बताती है कि किस तरह एक पैट्रियार्किक सोसाइटी में जो विमेन हैं उनकी स्थिति बहुत ही बुरी होती है, लेकिन इस बात का रोना अब बंद हो चुका है और अब ये जो विमेन हैं ये आगे बढ़ने को तैयार हैं, अपना हक पाने को तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी Kishwar Naheed की poem I am not that woman.